So hello friends, welcome back again to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में देखेंगे synthesis of ATP from ADP. ATP क्या होता है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और ADP क्या होता है? एडिनोसिन डाइफॉस्फेट। ठीक है, एक में तीन फास्फेट ग्रुप है, एक में दो फास्फेट ग्रुप है। ठीक है, ATP से ATP की सिंथेसिस जो होगा, ADP से ATP की जो सिंथेसिस होता है वो क्या किससे बनता है? ADP तथा इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के कंडेंसेशन रिएक्शन के द्वारा बनता है। कंडेंसेशन रिएक्शन ऐसा रिएक्शन जिसमें छोटे छोटे मॉलिक्यूल बाहर निकल के दो दो बड़े मॉलिक्यूल को आपस में जोड़ दें। ठीक है, तो इसके द्वारा होता है। इस कार्य को पूरा करने के लिए कैटालिस्ट की आवश्यकता पड़ती है जिसे ATP सिंथेस कहा जाता है, है ना। देखो ये क्या है, सेल के अंदर होने वाला रिएक्शन है, बायोसिस्टम में होने वाला रिएक्शन है। ठीक है, जो एनर्जी सन से आती है फोटोसिंथेसिस के द्वारा ग्लूकोज में या फ्रक्टोज शुगर में जो कन्वर्ट स्टोर होती है एनर्जी, उस एनर्जी को ग्लूकोज के साइकिल के द्वारा ATP में कन्वर्ट ट्रांसफ़र किया जाता है। ठीक है, तो ये जब डिटेल में आप ग्लाइकोलिसिस पढ़ोगे तो वहाँ पता चलेगा कि आपको thirty eight molecule of ATP generate होते हैं, किससे? ADP से। ठीक है, तो अतः ATP सिंथेस क्या है? ATP synthase is a protein catalyst that catalyse the formation of energy storage molecule. देखो इसको मैंने कहा एनर्जी स्टोरेज मॉलिक्यूल ATP, क्योंकि फॉस्फेट बॉन्ड में एनर्जी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में स्टोर होती है। ठीक है, फॉस्फेट बॉन्ड जो बनता है वो हाई एनर्जेटिक बॉन्ड होता है, बनने के लिए एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है। जब वो टूटता है तो एनर्जी रिलीज करता है। ठीक है, उसी फ्री एनर्जी से हमारा बॉडी चलता फिरता है या फिर लिविंग ऑर्गेनिज्म में कोई भी काम होता है। ठीक है, तो ये ATP क्या है? Adenosine triphosphate from ADP adenosine diphosphate and inorganic phosphate. तो ये दोनों को क्या करता है? जोड़ने का काम करता है। ठीक है, ओवरऑल रिएक्शन क्या होगा? ADP plus inorganic phosphate two H plus out. ठीक है, और यहाँ पे ATP सिंथेज एंजाइम जो है यूज होता है, प्लस एनर्जी लगती है। देखो ये रिएक्शन रिवर्सिबल भी है, इधर क्या हो जाएगा? माइनस एनर्जी हो जाएगा और इस इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी ATP सिंथेज के। ठीक है, तो ATP बनता है, H two O बनता है और दो हाइड्रोजन आयन इन होता है। ठीक है, ये हो गया आपका ओवरऑल क्या लिखना है। और यहाँ पे आप समझ लीजिए कि इसमें होता क्या है। ठीक है, देखिए ये क्या है? ADP है, यहाँ से लेके यहाँ तक इसका जो स्ट्रक्चर दिख रहा है आपका, ये है एडिनोसिन, ये है पेंटोज शुगर, इस पोजीशन से नाइट्रोजन के साथ लिंक रहता है, यहाँ नाइट्रोजन, यहाँ नाइट्रोजन और यहाँ नाइट्रोजन, अल्टरनेट आपको नाइट्रोजन देना है। यहाँ से स्टार्ट कीजिए, एक नाइट्रोजन अल्टरनेट छोड़ के एक नाइट्रोजन, यहाँ पे छोड़ के यहाँ एक नाइट्रोजन, यहाँ छोड़ के एक नाइट्रोजन, यहाँ छोड़ के एक एन एच टू ग्रुप, ठीक है। तो इसका स्ट्रक्चर याद रहेगा। डबल बॉन्ड की पोजीशन भी देख लीजिए आप, नाइट्रोजन के साथ में ही लगा है, है ना। इस नाइट्रोजन के साथ में डबल बॉन्ड नहीं होगा क्योंकि इसकी जो वैलेंसी है वन टू और ये थ्री मेंटेन है। जब इसका टोटल मेंटेन है तो फिर यहाँ भी डबल बॉन्ड नहीं आएगा, ठीक है। डबल बॉन्ड आएगा यहाँ पे और यहाँ पे। इधर से देख लेना आप, एन एच टू के जस्ट सामने वाले नाइट्रोजन में और उसके अल्टरनेट डबल बॉन्ड यहाँ मौजूद है। पेंटोज शुगर, इसका स्ट्रक्चर भी आप जो है गूगल करके देख लेना। यहाँ पे सी एच टू ग्रुप होता है, ऑक्सीजन के साथ में ये एस्टर बॉन्ड बनाया है फॉस्फेट, ये सिंगल एस्टर बॉन्ड है। और यहाँ पे पी ओ पी क्या है, ये डाई एस्टर बॉन्ड, ठीक है। ये क्या है, diester bond, phosphate diester phospho bond, ठीक है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो ये स्थिति होती है। यहाँ पे एंड में ओ एच है, इधर भी एंड में ओ एच है। इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के इधर एंड में क्या है, ओ एच है। तो यहाँ का एक एच और यहाँ का ओ एच, या यहाँ का ओ एच और यहाँ का एक एच आपस में क्या बनाएंगे, एच टू ओ का फॉर्मेशन करेंगे, जिससे एक बॉन्ड जो है खाली हो जाएगा और इसका भी एक बॉन्ड खाली हो जाएगा, जो आपस में जुड़ जाएंगे। तो यहाँ पे हमने क्या माइनस कर दिया, एच टू ओ। और इस बॉन्ड के बनने के लिए एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है, तब यहाँ पे जो है बॉन्ड बन पाता है। बाकी तो मॉलिक्यूल वैसा ही है, यहाँ मिस्टेक हो जा रहा था, यहाँ नाइट्रोजन नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा आपका, ये जो है न्यू बॉन्ड बन गया, ये न्यू लिंक फॉस्फोडाइस्टर लिंक बन गया, ठीक है। ये ADP से ATP का सिंथेसिस कुछ इस तरह से होता है। अब ATP ADP साइकिल या ADP ATP साइकिल देख लो, है ना, ये भी वही चीज़ है, बस इसको साइकिल के रूप में आपको दर्शा देना है। देखो ये क्या होता है, राइबोज शुगर, ये होगा एडिनोसिन, ठीक है। यहाँ पे केवल दो फॉस्फेट है, तो ये क्या हो गया, ADP, ठीक है। एक फॉस्फेट ग्रुप यहाँ पे जुड़ेगा, प्लस एनर्जी लगेगा, ये क्या बन जाएगा, ATP. देखो मैं डिटेल में नहीं लिखा हूँ, चाहो तो आप ऐसा भी लिख सकते हो। आप इसको बता दो ये क्या है, एडिनोसिन है, ये शुगर है, डिस्क्राइब कर दो, ठीक है, जैसा यहाँ पे लिखा है डिस्क्राइब कर दो। ये बन गया आपका ATP. अब जब ATP से ADP बनता है तो फ्री एनर्जी निकलती है, वही एनर्जी जो यहाँ पे यूज हुआ है बॉन्ड बनने में, बॉन्ड जब टूटता है तो वही एनर्जी यहाँ पे रिलीज आउट होती है, और क्या बनता है यहाँ पे एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट बाहर निकलता है और क्या बन जाता है ATP, ठीक है। तो इस तरह से ये पूरा रिएक्शन जो है कंप्लीट होता है। और एक स्क्रीनशॉट में वीडियो के लास्ट में डाल दूंगा आपको, ठीक है, उसमें आप जो है देख के समझ सकते हो, ठीक है। तो चैनल में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।